प्रश्न दो, क्रिकेट टीम के एक कोच ने तीन हजार नौ सौ रुपये में तीन बल्ले और छह गेंदें खरीदी। बाद में उसने एक और बल्ला और उसी प्रकार की तीन गेंदें एक हजार तीन सौ रुपये में खरीदी। इस स्थिति को बीजगणितीय और ज्यामितीय रूपों में व्यक्त कीजिए। यहाँ हम मान लेते हैं कि एक बल्ले का मूल्य एक्स रुपए है और एक गेंद का मूल्य वाई रुपए है। हमने मान लिया कि एक बल्ले का मूल्य एक्स रुपए है और एक गेंद का मूल्य वाई रुपए है। अब हम इस स्थिति को बीजगणितीय रूप में व्यक्त करते हैं। तो प्रश्नानुसार हम पहली शर्त से देखते हैं कि तीन एक्स प्लस छह वाई बराबर तीन हजार नौ सौ है, क्योंकि हमें दिया गया है तीन बल्ले और छह गेंदें खरीदने में कोच ने कितना पैसा दिया, तीन हजार नौ सौ रुपए दिए। एक बल्ले का मूल्य एक्स रुपए है तो तीन बल्लों का मूल्य तीन एक्स होगा। एक गेंद का मूल्य वाई रुपए है तो छह गेंदों का मूल्य छह वाई होगा और इन दोनों को योग करके तीन हजार नौ सौ आता है। इसलिए पहला, पहली शर्त से हमने समीकरण प्राप्त किया तीन एक्स प्लस छह वाई बराबर तीन हजार नौ सौ, जो पूरे समीकरण में यदि हम तीन का भाग लगाएं तो हम प्राप्त करते हैं x प्लस दो वाई बराबर तेरह सौ। ये हमारा पहला समीकरण हो गया। अब प्रश्न की दूसरी शर्त से हम देखते हैं कि x प्लस तीन वाई बराबर तेरह सौ है। यहां हम देखते हैं कि जब एक बल्ला और दो गेंदें खरीदी जाती हैं तो तेरह सौ रुपये दिए जाते हैं, अर्थात x प्लस तीन वाई बराबर तेरह सौ हमारा दूसरा समीकरण होगा। तो हमने अब बीजगणितीय रूप में समीकरण युग्म प्राप्त कर लिया है। तो बीजगणितीय समी-, समीकरण का युग्म क्या होगा, x प्लस दो वाई बराबर तेरह सौ और x प्लस तीन वाई बराबर तेरह सौ। हमने इस स्थिति का बीजगणितीय रूप प्राप्त कर लिया। अब हम ग्राफीय रूप को समझते हैं। देखिए, हम यहाँ ग्राफीय रूप में देखते हैं कि समीकरण एक से क्या है, समीकरण एक है x प्लस दो वाई बराबर तेरह सौ। तो x बराबर क्या होगा, x बराबर होगा तेरह सौ माइनस दो वाई।
अब जब x बराबर ज़ीरो है तो जब y बराबर ज़ीरो है तो x का मान क्या है? X का मान 1300 होगा। तो जब y बराबर ज़ीरो तो x बराबर 1300 है, और जब y बराबर 650 है तो x का मान क्या होगा? X का मान ज़ीरो होगा। तो हम इन मानों से एक तालिका प्राप्त करते हैं, एक सारणी प्राप्त करते हैं। हमने निर्देशांकों की एक सारणी प्राप्त की, जो सारणी में हमने कैसे व्यक्त किया? हमने x और y के मान लिखे। जब x का मान 1300 है तो y का मान क्या है? Y का मान ज़ीरो है। और इसी प्रकार जब x का मान शून्य है, ज़ीरो है, तो y का मान 650 है। अर्थात हमें दो निर्देशांक प्राप्त हुए। हमने a निर्देशांक ले लिया 1300 कॉमा ज़ीरो और b निर्देशांक ले लिया ज़ीरो कॉमा छह सौ पचास। हमारे दो निर्देशांक हो गए। A निर्देशांक है 1300 कॉमा ज़ीरो और b निर्देशांक है ज़ीरो कॉमा छह सौ पचास। अब हम समीकरण दो लेते हैं। समीकरण दो में हम क्या देखते हैं? समीकरण दो हमारा है x प्लस तीन वाई बराबर तेरह सौ। हमारा समीकरण दो है x प्लस तीन वाई बराबर तेरह सौ, जो देता है x बराबर है तेरह सौ माइनस तीन वाई। अब यहाँ हम देखते हैं कि जब y का मान ज़ीरो है तो x बराबर तेरह सौ होगा, और जब y बराबर तीन सौ है तो x बराबर चार सौ होगा। जब y का मान तीन सौ है तो तीन गुणा तीन सौ अर्थात नौ सौ हो जाएगा, और तेरह सौ में से यदि हम नौ सौ घटाएँ तो x का मान प्राप्त करेंगे चार सौ। इसलिए जब y बराबर तीन सौ तो x बराबर चार सौ होगा। तो हमने एक तालिका प्राप्त की और तालिका में इन मानों को दर्शा दिया। जब x का मान तेरह सौ है तो y का मान शून्य है, ज़ीरो है, और इसी प्रकार जब x का मान चार सौ है तो y का मान तीन सौ है। तो हमने दो निर्देशांक प्राप्त किए। पहला निर्देशांक हमारा है बिंदु C, जो क्या कौन सा बिंदु है? तेरह सौ कॉमा ज़ीरो, ये हमारा एक निर्देशांक है। और D निर्देशांक हमारा है चार सौ कॉमा तीन सौ, ये हमारा बिंदु D है।
अब हम इन बिंदुओं को ग्राफ पेपर पर दर्शाते हैं, ग्राफ पेपर पर अंकित करते हैं। तो ग्राफ पेपर पर हमने बिंदुओं ए, बी, सी और डी को अंकित किया। तो हम किस प्रकार ग्राफ पाते हैं? देखिए, यहाँ हमने ग्राफ पेपर पर बिंदु दिखाया। बिंदु ए तेरह सौ कॉमा ज़ीरो है और बिंदु सी हमने लिया तेरह सौ कॉमा ज़ीरो, अर्थात ए और सी बिंदु दोनों एक ही बिंदु हैं। हमने यहाँ पैमाना लिया एक सेंटीमीटर बराबर चालीस इकाई। हमने पैमाना लिया एक सेंटीमीटर बराबर चालीस इकाई एक्स अक्ष पर और एक सेंटीमीटर बराबर चालीस इकाई वाई अक्ष पर। तो देखिए ग्राफ पेपर पे हमें कैसे बिंदु दिखते हैं। यहाँ हमने बिंदु ए हमारा है तेरह सौ कॉमा ज़ीरो और बिंदु सी है तेरह सौ कॉमा ज़ीरो, अर्थात ए और सी बिंदु एक ही बिंदु हैं। यहाँ हमने ग्राफ पेपर पर पैमाना लिया है एक सेंटीमीटर बराबर 400 इकाई एक्स अक्ष पर और एक सेंटीमीटर बराबर 400 इकाई वाई अक्ष पर। यह हमारी स्केल है। अब हमने ए और सी बिंदु अर्थात 1300 कॉमा ज़ीरो को दर्शा दिया। स्पष्ट है कि यह बिंदु एक्स अक्ष पर होगा। अब बी बिंदु हम दर्शाते हैं। बी बिंदु हमारा है 0 कॉमा छह सौ पचास और ये बिंदु हमारा वाई अक्ष पर है। बिंदु डी हमने दर्शा दिया 400 कॉमा तीन सौ, ये हमारा बिंदु डी है। हमने क्या किया, हमने सरल रेखाएँ प्राप्त की ए और बी बिंदुओं को मिला के हमने समीकरण प्राप्त किया तीन एक्स प्लस छह वाई बराबर तीन हजार नौ सौ। और इसी प्रकार हमने बिंदु सी और डी को मिला के हमने सरल रेखा क्या प्राप्त की, x प्लस तीन वाई बराबर तेरह सौ। हमने सरल रेखा प्राप्त की x प्लस तीन वाई बराबर तेरह सौ। तो हमने ए बी को मिलाकर समीकरण x प्लस टू वाई बराबर तेरह सौ और सी डी को मिलाकर x प्लस तीन वाई बराबर तेरह सौ के संगत समीकरण, संगत सरल रेखाएँ प्राप्त की। अब हम देखते हैं कि यहाँ हमने इस प्रश्न में क्या किया है। देखिए, यहाँ हमने सबसे पहले मान लिया कि एक बल्ले का मूल्य एक्स रुपए है और एक गेंद का मूल्य वाई रुपए है।
तो स्थिति को बीजगणितीय रूप में व्यक्त करने के लिए हमने पहली शर्त का प्रयोग किया और समीकरण प्राप्त किया x प्लस दो वाई बराबर तेरह सौ। दूसरी शर्त से हमने समीकरण प्राप्त किया x प्लस तीन वाई बराबर तेरह सौ और समीकरण युग्म एक और दो बीजगणितीय रूप को व्यक्त करता है, स्थिति के बीजगणितीय रूप को दिखलाता है। ग्राफीय रूप में प्रदर्शित करने के लिए हमने समीकरण एक से x का मान प्राप्त किया, x बराबर है तेरह सौ माइनस दो वाई, और हमने दो निर्देशांक प्राप्त किए। पहला निर्देशांक हमने निकाला y बराबर जीरो है तो x बराबर तेरह सौ है, और दूसरा निर्देशांक निकाला जब y बराबर 650 है तो x बराबर जीरो है। हमने तालिका में इन मानों को रखा और हमने इस प्रकार A और B दो बिंदुओं के निर्देशांकों को प्राप्त किया। बिंदु A के निर्देशांक तेरह सौ कॉमा जीरो और बिंदु B के निर्देशांक जीरो कॉमा छह सौ पचास। अब हम समीकरण दो से x का मान निकालते हैं। तो हमने समीकरण दो से x का मान निकाला। समीकरण दो से x का मान है तेरह सौ माइनस तीन वाई। यहां हम देखते हैं कि जब x जीरो के बराबर है, जब y जीरो के बराबर है तो x का मान तेरह सौ है, और जब y तीन सौ है तो x का मान चार सौ है। और हमने इन मानों को एक सारणी में रखकर एक टेबल बनाकर उन मानों को वहां प्रतिस्थापित कर दिया और दो निर्देशांक C अर्थात तेरह सौ कॉमा जीरो और D अर्थात चार सौ कॉमा तीन सौ प्राप्त किए। अब हमने ग्राफ पेपर पर A B C D बिंदुओं को अंकित कर दिया, बिंदु A और B को मिला दिया और सरल रेखा तीन एक्स प्लस छह वाई बराबर तीन हजार नौ सौ और सी डी को मिला के हमने सरल रेखा x प्लस तीन वाई बराबर तेरह सौ को प्राप्त किया। जो, जो सरल रेखाएं कौन-कौन सी हैं, जैसा हम दिखा रहे हैं कि सरल रेखा ए बी को मिलाने से हम, हमें मिली तीन एक्स प्लस छह वाई बराबर तीन हजार नौ सौ और सी डी बिंदुओं को मिलाने से जो हमें सरल रेखा मिली उसका संगत समीकरण क्या है, x प्लस तीन वाई बराबर तेरह सौ। और इस प्रकार हमने स्थिति को ज्यामितीय रूप में व्यक्त कर दिया।